सो गाइस, बात करते हैं कि अगर आप लोग मैसेंजर यूज़ करते हैं एंड मैसेंजर में आप लोग मैसेज तो सेंड कर पा रहे, बट आप लोग को अगर कोई भी मैसेज रिसीव नहीं हो पा रहा है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो यहाँ पे हम अपना फेसबुक ओपन करते हैं और यहाँ पे हम मैसेजेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तो फ़िलहाल अभी हमारे फ़ोन में कोई भी मैसेजेस शो नहीं कर रहा है। तो आप लोग को सिंपली करना क्या पड़ेगा, आप लोग सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करिएगा, then आप लोग को सर्च बार पे क्लिक करना पड़ेगा मैसेंजर। ठीक है, इस तरीके से हमने सर्च कर लिया। अगर मैसेंजर में कोई अपडेट अवेलेबल है आप लोग के फ़ोन में तो सिंपली आप लोग को मैसेंजर को अपडेट कर लेना है। इस तरीके से भी प्रॉब्लम को फिक्स किया जा सकता है। इसके अलावा भी और सॉल्यूशन है, जैसे कि आप लोग मैसेंजर को लॉन्ग प्रेस करेंगे, ऐप इन्फो पे जाएंगे उसके, या फिर अगर यहाँ से आप लोग को कोई भी दिक्कत जाती तो आप लोग सेटिंग्स पे क्लिक करें, then आप लोग को ऐप्स पे क्लिक करना होगा, सर्च बार पे क्लिक करना पड़ेगा आप लोग को मैसेंजर। तो अभी तो हम फिलहाल फेसबुक ही यूज़ करें तो सिंपली हम फेसबुक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे परमिशंस पे क्लिक करना पड़ेगा। आप लोग का कॉन्टैक्ट, स्टोरेज, टेलीफोन, ये जो परमिशंस रहती है अलाउ रखना है इसको आप लोग को। और मैसेंजर के स्टोरेज पे जाना होगा आप लोग के। अभी तो फ़िलहाल हम आप लोग को फेसबुक का बता रहे हैं, बट यहाँ पे बात कर रहे हैं हम मैसेंजर की। तो मैसेंजर हम हमारे फ़ोन में इंस्टॉल नहीं है, बट आप लोग के फ़ोन में होगा तो आप लोग को मैसेंजर को सेलेक्ट करना है और मैसेंजर का आप लोग को एक बार डाटा को क्लीन यहाँ पे कर देना है। और ध्यान रखिए आप लोग का फेसबुक का यूज़र आईडी पासवर्ड आप लोग को मालूम रहना चाहिए, क्योंकि आप लोग को फिर से उससे लॉगिन भी करना है। तो आप लोग को सिंपली उसका डाटा यहाँ पे क्लीन कर देना है। जैसे ही आप लोग डाटा क्लीन करेंगे और मैसेंजर को आप लोग अपडेट करेंगे तो डेफिनेटली आप लोग की यहाँ पे प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ओके, I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.